mariyal को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। mariyal का मतलब होता है जो बहुत दुबला पतला हो, बहुत कमज़ोर हो या बहुत दुर्बल हो। दुर्बल का मतलब होता है जिसमें बल ना हो या बेदम, यानी जिसमें ज़्यादा दम ना हो। तो mariyal को इंग्लिश में आप haggard या skinny कह सकते हैं, haggard या skinny. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वहाँ एक मरियल सा लड़का खड़ा था, तो आप कह सकते हैं a skinny boy was standing there, a skinny boy was standing there. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह बहुत पतला है या वह बहुत mariyal है, तो आप कह सकते हैं he is very skinny या he is very haggard. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।